Hello dear students, welcome to my channel. बेटा जी हम कर रहे हैं कक्षा छः के विद्यार्थियों की गणित की कार्यपुस्तिका और उसका अध्याय चार और पाँच को मिलाकर जो हमारा पाठ है आधारभूत ज्यामितीय अवधारणाएं एवं प्रारंभिक आकारों को समझना। ये देखो यहाँ आपकी workbook के ऊपर लिखा भी होगा, अगले पृष्ठ पर देखो ये लिखा हुआ है अध्याय का नाम। तो ये अध्याय मैं करवा रही हूँ, इसके तीस प्रश्न मैं पहले ही करवा चुकी हूँ और आज इकतीसवें प्रश्न से हम शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और जिन विद्यार्थियों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर बिल्कुल फ्री में आपको सारा मटेरियल मिलता है और अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर भी ज़रूर करना है। देखो भैया, अब प्रश्न संख्या इकतीस, नीचे दिए प्रत्येक भाग में सभी बिंदुओं से गुजरता हुआ वृत्त प्रकार की सहायता से कीजिए खींचिए, जबकि उसका केंद्र दिया गया है। जितने भी वृत्त ये आपको दिख रहे हैं ये सब मैंने पेंसिल से खींचे हैं। आपको अपनी बुक में ये बिंदु मिलेगा और ये मिलेगा, जो मैंने दोनों पिंक किए हैं। अब मैं अलग कलर यूज करती हूँ, ग्रीन कलर का। आपने इस पिंक बिंदु पे अपने प्रकार की नोक रखनी है और उसको इतना खोलने खोल लेना है प्रकार को, और इस बिंदु तक ले जाना है और ऐसे, एक मिनट भाई, और ऐसे घुमा देना है, तो ये पूरा आपका वृत्त बनकर तैयार हो जाएगा। फिर सुन लो, यहाँ पर इस पर जो मैं ये तीर का निशान लगा रही हूँ, यहाँ पर आपने प्रकार रखना है और इस तीर के दूसरे तीर के निशान तक खोलकर पेंसिल को ले जाना है, जिसे हम त्रिज्या बोलते हैं। इतना खोलकर घुमा देना है, वृत्त खिंच जाएगा। अब दूसरे भाग पर आ जाओ, ये केंद्र है और ये क्योंकि ये दोनों बिंदु यहाँ से बराबर दूरी पर, चाहे इतना प्रकार खोल लो इस ब्लू लाइन जितना या इस पिंक लाइन जितना प्रकार खोल लो, और उस प्रकार को ऐसे घुमा दोगे तो ये आपका पूरा वृत्त तैयार हो जाएगा। अब आ जाओ इसी के तीसरे भाग पर। तीसरे में भी ये केंद्र है, तो केंद्र पर प्रकार की नोक रखनी है और यहाँ पर पेंसिल रखकर इतना प्रकार खोल लेना है और इस बिंदु पर, जिसे अब मैं इतना गाढ़ा कर रही हूँ, इस पर प्रकार रखते हुए ऐसे आपने घुमा देना है तो वृत्त खिंच जाएगा। ऐसे ही चौथे में केंद्र लेना है, इस बिंदु तक खोलना है और के वृत्त आपने खींच देना है। ऐसे ही पांचवें में आपने खींचना है, यहाँ रखकर खींचना है। अब एक बात का ध्यान रखना कि इसमें से हमारा वृत्त नहीं जा रहा, और छठा वृत्त भी आपने केंद्र पे प्रकार रखना है, मेन बात ये, और ये दूरी आपने लेनी है तो ये आपका वृत्त खिंच जाएगा। अब ये दो चार प्रश्न पूछ रहा है कि भाग पाँच में, ये रहा पांचवा भाग, तीन दिए गए बिंदुओं से गुजरता हुआ वृत्त क्यों नहीं खींचा जा सकता। भाई देखो ये केंद्र लिया था तो मेरा वृत्त इस बिंदु में से भी चला गया और इसमें से भी, लेकिन इसमें से क्यों नहीं गया? क्योंकि तीनों बिंदु केंद्र से समान दूरी पर स्थित नहीं है, तीनों बिंदु केंद्र से समान दूरी पर स्थित नहीं है। अब आ जाओ बी भाग पर। बी भाग में ये क्या कहता है कि भाग पाँच में यदि केंद्र की स्थिति बदल दी जाए, इसी प्रश्न में, पाँचवें प्रश्न में ही ध्यान देना है कि अगर केंद्र की स्थिति बदल दी जाए तो क्या तीनों बिंदुओं से गुजरता हुआ वृत्त खींचना संभव है, यदि हाँ तो कैसे। छोटी सी बात है भाई, क्या करो, कुछ नहीं करना। ये जो तीन बिंदु है ना, एक दो और तीन, जिनको मैंने पिंक बनाया है, इनसे तीनों से बराबर दूरी पे मुझे केंद्र ढूंढना पड़ेगा। अगर मेरा केंद्र कहीं ऐसी जगह आ जाए, वो कैसे खींचते हैं, वो ऐसे खींचते हैं हम कि इसका समद्विभाजन करेंगे, इस रेखा का समद्विभाजन करेंगे और फिर हम जो वृत्त खींचेंगे तो वो तीनों बिंदुओं में से चला जाएगा। तो वो बात मैंने यहाँ पर लिख दी है कि हाँ, यदि केंद्र को तीनों बिंदुओं से समान दूरी पर स्थित करें तो वृत्त खींचा जा सकता है। तो आप वीडियो को थोड़ा सा पॉज कर करके अपनी workbook में इसको भर लेना। अब ये कहता है भाग छः में तीनों दिए गए बिंदुओं से होकर वृत्त क्यों नहीं खींचा जा सकता, तो ये देख लो भाई। अब ये जो एक बिंदु है ये वाला, ये इसके अंदर आ गया, ये बिंदु वृत्त के अंदर आ गया, ये बाहर है, ये बाहर, और ये बिंदु वृत्त के अंदर आ गया। अब ये वृत्त के अंदर आ गया तो भाई अब बात नहीं बनेगी, तो फिर वही तरीका हमें अपनाना पड़ेगा कि इस आ, एक मिनट भाई, कि इस वाले बिंदु से भी, इस वाले से भी और तीनों से समान दूरी पर जब केंद्र होगा तभी हम वृत्त खींच सकेंगे। तो ये बात मैंने लिख दी है कि एक बिंदु केंद्र और केंद्र नहीं, एक बिंदु परिधि के अंदर है, एक बिंदु परिधि के अंदर है। इसको आप मत लिखना, ऐसे लिखना जो अभी आपको दिखाई दे रहा है। डी भाग पर आ जाओ। यदि भाग छः में केंद्र की स्थिति बदल दी जाए तो क्या तीनों बिंदुओं से होकर जाने वाला वृत्त खींचा जा सकता? हाँ, केंद्र की स्थिति बदलने पर वृत्त खींचना संभव है। उस केंद्र की स्थिति कहाँ होगी? तो तीनों बिंदुओं के क्षेत्र के अंदर होगा, और वो बिंदु, वो जो केंद्र होगा वो तीनों बिंदुओं से समान दूरी पर होगा। तो ये आप अपनी workbook में भर लेना। अब हम चलते हैं बत्तीसवें प्रश्न पर। देखो कितना मज़ेदार सा प्रश्न है। एक गाय खूंटी से सात मीटर लंबी रस्सी की सहायता से घास के मैदान में बंधी हुई है। ये तो पूरा घास का मैदान है पिंक कलर का, और बीच में ये पिंक कलर की खूंटी है, और ये गाय की रस्सी है सात मीटर। अब ये कहता है कि गाय मैदान के जितने भाग में चर सकती है उसे चित्र में भूरा रंग भरकर दर्शाइए। तो भूरा रंग नहीं था, मैंने जो भरा वो ब्लैक ही दिखेगा आपको तो सारा। तो आपने यहाँ पर प्रकार रखना है और इतनी त्रिज्या लेते हुए एक वृत्त खींचना है, क्योंकि गायें ऐसे ही चारों तरफ घूम सकेगी। भाई ये गाय की रस्सी है, अब इस रस्सी के साथ साथ गायें चलेगी तो गायें ऐसे घूमेगी। तो इतने हिस्से को आप रंग देना, यानी इतने हिस्से के अंदर गायें चर सकती है। ठीक है, आगे बढ़ो।
किसी एक दिशा में अधिकतम कितनी दूर जा सकते हैं? तो सात मीटर जा सकते हैं, क्योंकि उसकी रस्सी की लंबाई सात मीटर है, उससे जा सॉरी उससे ज़्यादा तो गायें आगे जा ही नहीं सकती। अब आगे चलते हैं। एक वृत्ताकार पेपर प्लेट को नीचे दिए चित्र की भांति काटा। ये वृत्ताकार प्लेट है, यहाँ से काट दी तो इधर रह गई और इधर रह गई। तो इस प्रकार प्राप्त वृत्त के प्रत्येक भाग को क्या कहेंगे? वृत्तखंड कहेंगे। ये वृत्त को काटा तो ये वृत्त का टुकड़ा है, वृत्तखंड, और ये भी वृत्त का टुकड़ा है, ये वाला भी। ये छोटा है तो लघु वृत्तखंड, और ये इधर वाला बड़ा है जिसको मैं एरो से दिखा रही हूँ तो ये दीर्घ वृत्तखंड हो जाएगा। तो इन प्रश्नों के उत्तर मैं यहाँ साथ साथ लिखती जा रही हूँ, आपने देख लेना है कि प्रत्येक भाग वृत्तखंड, बड़ा भाग दीर्घ वृत्तखंड और छोटा भाग लघु वृत्तखंड। अब और आगे आ जाओ, कटान रेखा। कटान रेखा क्या है भाई? ये वृत्त और यहाँ से काट रहे हो तो ये रेखा क्या कहलाएगी? जीवा कहलाएगी। और आगे चलो, यदि बीचों बीच काट दे तो प्रत्येक भाग बराबर हो गया, बराबर हो गया तो अर्धवृत्त कहलाएगा, आधा आधा वृत्त कहलाएगा। और आगे चलो, नीचे चित्र में शीला की चूड़ी दिखाई दे रही है, चूड़ी के बीच में उस आकृति का नाम लिखो। तो वे लिख दिया मैंने चूड़ी के बीच में आकृति का नाम, कौन सी आकृति है ये? ये आकृति वृत्ताकार है। एक दिन काम करते समय शीला की चूड़ी टूट गई, टूटने के बाद मिले टुकड़ों को चित्र में दर्शाया है, प्रत्येक टुकड़े के नीचे उसकी आकृति व नाम लिखो। तो ये देखो, आकृति दीर्घ चाप है, ठीक है, ये आकृति है जो कि दीर्घ चाप है, ये आकृति है जो कि केवल चाप है, और ये आकृति है जो कि लघु चाप है। हो गया। आगे बढ़ें, नीचे दिए गए वृत्त को ध्यान से देखिए। ये पूरा वृत्त आपको दे रखा है, इसमें अलग-अलग बिंदु हैं, ए बी सी हैं। एक मिनट में इसको साफ करके अब दिखाती हूँ। देखो ये ए बिंदु है, ये बी है, ये सी है, ये एफ है, ये ओ है, ये ई है, ये डी है, ये बिंदु दे रखे हैं। अब आपने इन पर आधारित प्रश्नों का जवाब देना है, तो वो प्रश्न हम देखते हैं अब क्या-क्या है। चित्र में दिखाई गई सभी त्रिज्याओं के नाम लिखो। त्रिज्या क्या होती है? केंद्र से परिधि को मिलाने वाली रेखा। तो एक तो ओ ए हो गई, मैं ब्लू पिंक कलर से कर रही हूँ, एक ये ओ बी हो गई, एक ये ओ डी हो गई और एक ये ओ एफ हो गया। तो चारों के नाम मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं। क्या बी सी वृत्त की जीवा है? कारण बताओ। जीवा क्या होती है बेटा? ये वृत्त हो ना, कोई दो बिंदु उठा लो वृत्त पे, मान लो इसका नाम ए है और इसका नाम पी है, दोनों को मिला दो तो ये रेखा जीवा कहलाती है। अब ये पूछ रहा है कि क्या बी सी जीवा है? अब बी सी को चेक करो तुम, कहाँ है बी सी? ये है बी सी। तो ये एक बिंदु ये भी वृत्त की परिधि पे है और ये भी, और दोनों को मिला के बन रही है, तो हाँ ये जीवा है, तो हमने इसको लिख दिया, हाँ यह वृत्त की परिधि पर स्थित दो बिंदुओं बी व सी को मिलाती है। अब ये पूछ रहा है क्या ए ई वृत्त की जीवा है? देखो भाई ए ई कहाँ है, ए यहाँ है और ई यहाँ है। ए बिंदु तो वृत्त की परिधि पर है, लेकिन ई बिंदु वृत्त की परिधि पर नहीं है, वृत्त के व्यास पर है। तो ये जो ए ई रेखा दिखाई दे रही है ना, ये जीवा नहीं है। तो इसका कारण हम लिख देंगे कि नहीं, क्योंकि ई बिंदु वृत्त की परिधि पर स्थित नहीं है। बी डी वृत्त की जीवा है या व्यास या दोनों। देखो अब फटाफट समझो, बार बार मुझे ऊपर नीचे करना पड़ रहा है। बी डी, बी बिंदु भी परिधि पे है और डी भी, तो दोनों को मिलाओगे तो, तो जीवा बन गई। और ये होता है वृत्त का केंद्र, और केंद्र में से जो रेखा इस तरह जाती है वो व्यास भी कहलाती है, जीवा। तो ये दोनों हैं, बी डी जो है दोनों है, क्योंकि ये परिधि पर स्थित दो बिंदुओं को मिला रही है और केंद्र में से जा रही है। सी से होते हुए कितने व्यास खींचे जा सकते हैं? केवल एक। सी बिंदु देख लो कहाँ है, ये रहा। तो एक बिंदु से, अगर परिधि पे एक बिंदु है तो उससे एक ही व्यास खींचेगा, दो नहीं खींचेंगे। और देखो अगला प्रश्न, बिंदु ओ से होते हुए, ओ से होते हुए कितने व्यास खींचे जा सकते हैं? फिर ऊपर वापस चलते हैं भाई, ये है ओ बिंदु, देखो एक व्यास, दो व्यास, तीन व्यास, चार, पाँच, छः, सात, आपका जितना मन करे उतने व्यास आप खींच सकते हो। तो इसका उत्तर आ जाएगा अनंत। चित्र में दिखाई गई सभी चापों को पहचान कर उनके नाम लिखो। चाप क्या होती हैं, इस बात को आपने समझना है कि चाप क्या होती है। कि ये है चाप, प्रकार की नोक यहाँ रखी और ऐसे खींच दिया तो चाप है, तो ए बी। अब मैं दूसरा कलर उठाऊं तो बी सी, अब मैं तीसरा कलर उठाऊं तो सी डी, अब मैं चौथा कलर उठाऊं तो ए डी, और ए से सी तक जाओगे तो ये भी तो सारी चापों के नाम मैंने लिख दिए हैं। और चाप को जैसे मैंने ए बी लिखा है तो मैंने इस पर ये निशान लगाया है क्योंकि ये चाप का निशान होता है, ठीक है। तो ये सारी चाप मैंने यहाँ पर लिख दी हैं, आप अपनी workbook में नोट कर लेना। अब चलते हैं हम प्रश्न संख्या 36 पर। नीचे दिए गए चित्र में सभी लघु वृत्तखंडों को क्या कहता है, नीचे दिए गए चित्र में सभी लघु वृत्तखंड, देखो भाई ये वृत्त है, यहाँ से काटोगे तो ये होता है लघु, और जो बड़ा है वो दीर्घ है। तो मैंने सबको रंग कर दिया, लेकिन मैंने ब्लू किया है, आप ग्रीन कलर भर लेना। ये है, ये है और ये है, ये भी लघु है, ये भी, ये तीनों लघु हैं, तो मैंने सब में रंग भर दिया है। आगे चलो, नीचे दिए गए चित्रों में ऐसे त्रिज्या खंड ढूंढिए जिसमें लघु वृत्त खंड शामिल ना हो। देखो बेटा ये है लघु वृत्त खंड, और त्रिज्या खंड क्या होता है कि ये वृत्त की एक त्रिज्या, ये दूसरी त्रिज्या, दोनों के बीच में रंग भर दोगे तो वो लघु त्रिज्या खंड हो गया। सुन रहे हो मेरी बात को? तो ये त्रिज्या है और ये त्रिज्या है, तो इनके बीच में रंग भर दिया मैंने और इसमें कोई भी वृत्तखंड शामिल नहीं है, तो ये मैंने चित्र में शेड कर दिया, आप इसकी सहायता से अपनी workbook में भर लेना। अब चलते हैं प्रश्न संख्या 38 पर। नीचे दिए गए रेखा खंड को व्यास मानते हुए वृत्त बनाइए। वृत्त आपकी बुक में नहीं बन रहा, आपको ये लाइन मिलेगी, आप ए पर प्रकार रखना और ये दोनों चाप लगाना। फिर मैं कलर बदल रही हूँ, अब आप बी पर प्रकार रखना और उतना ही खोलते हुए ये चाप लगाना। जहाँ ये पिंक और ग्रीन, पिंक और रेड चाप मिलेंगी, उनको ऐसे मिला देना, तो ये वृत्त का केंद्र आ जाएगा। इस पर एम पर प्रकार रखना, एम में जितना खोलना और ये वृत्त आपने खींच देना है। इसकी सारी डिटेल मैंने यहाँ लिख दी है। ये पूछ रहा है कि कैसे किया, तो मैंने लिख दिया है। पहले ए बी का समद्विभाजन करके ए बी का मध्य बिंदु एम प्राप्त किया, जो वृत्त का केंद्र है। मैं थोड़ा बड़ा कर देती हूँ, पोज करके लिख लेना। एम को केंद्र लेकर और एम में त्रिज्या लेकर, ये एम में त्रिज्या लेकर हमने वृत्त खींच दिया। चलूँ आगे, उनतालीसवें पे चलो। आप किसी वृत्त का केंद्र कैसे ज्ञात करेंगे? आपको ना थोड़ा छोटा कर देती हूँ मैं इसको, एक मिनट, ए ये लो। आपको ना कोई वृत्त दे रखा है और केंद्र नहीं पता, तो आप क्या करो, वृत्त पे तीन बिंदु ले लो, इन दोनों को मिलाओ और इन दोनों को। अब इस रेखा का जिसको मैं डार्क कर रही हूँ, इसका समद्विभाजन कर दो जैसे अभी किया। फिर इस दूसरी रेखा का भी समद्विभाजन कर दो और ये जहाँ मिलेंगे ना वो वृत्त का क्या बन जाएगा, केंद्र बन जाएगा। तो ये काम मैंने यहाँ पर कर रखा है और ये मैंने ए यहाँ पर लिख भी दिया है कि भाई वृत्त पर अपने तीन बिंदु लीजिए, ए बी और बी सी का समद्विभाजन किया, दोनों ओ पर मिलती हैं जो वृत्त का केंद्र है। अब आगे चलो, चालीसवां प्रश्न। एक बड़ी चक्री झूले की त्रिज्या पाँच मीटर है। ये झूला है, एक मिनट में, ये झूला है, त्रिज्या पाँच मीटर है। यह झूला हर सेकंड पर दस डिग्री घूमता है। एक सेकंड में कितना घूमता है? दस डिग्री। यदि रोहिणी ए बिंदु पर हो और तीन सेकंड बाद बी पर हो तो एंगल ए ओ बी तीस डिग्री। भाई सिंपल सी बात है, एक सेकंड में तीस डिग्री जा रहा है, तीन सेकंड घूम रहा है, तो तीन सेकंड में कितना जाएगा? दस गुणा तीन यानी तीस डिग्री। समझ में आ रही मेरी बात? तो अब ये क्या कहता है कि ये ए बिंदु है, देख लो ये ए है, यहाँ चली गई है, तो ये जो एंगल बना ये तीस डिग्री है। अब ये कहता है कि इस आकृति में हर तीन सेकंड के बाद रोहिणी की स्थिति को तब तक दर्शाइए जब तक वह वापस ए बिंदु पर ना आ जाए। चांदे या प्रकार की सहायता ले सकते हैं। प्रकार की मत लेना, चांदा, चांदा किसको कहते हैं? डी को। डी उठाना, इस लाइन पर रखना, तीस डिग्री का कोण बनाओ। अब बी पे रखो, तीस डिग्री का कोण बनाओ, बी सी रेखा आ जाएगी, ओ सी। अब यहाँ भी तीस का बनाओ, यहाँ भी तीस का, यहाँ भी तीस का, तीस का कोण बनाते चले जाना और आगे घूमते चले जाना। नहीं समझ आए तो मुझे बता देना, मैं एक शॉर्ट वीडियो में पेंसिल प्रकार से करके, डी से करके आपको भेज दूंगी, नहीं तो इसमें कुछ भी नहीं है। इस रेखा पर प्रकार रख, डी रखना है, तीस डिग्री का कोण बनाना है, ओ सी आ जाएगी। अब यहाँ तीस का बनाते हुए मतलब उसका झूला ऐसे जा रहा है, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे जाते जाते उसका झूला कहाँ पहुँच गया, वापस ए बिंदु पर पहुँच गया। ठीक है, अब ये क्या कहता है, अब ये अपना लास्ट पेज आ जाता है।
और लास्ट ही प्रश्न है, इसको अब हम देखेंगे। कोलम क व ख को देखकर रिक्त स्थान भरो। इसने यहाँ बेलन लिख दिया और आकृति नहीं बना रखी तो हमने बना दी। इसने यहाँ शंकु लिखा था, आकृति नहीं बना रखी थी तो मैंने आकृति, शंकु माने सॉफ्टी वाली आइसक्रीम, जोकर की टोपी, बर्थडे पे आप कैप लाते हो वो, इसने ये आकृति बना रखी थी, नाम नहीं लिख रखा था, वो मैंने लिख दिया गोला। इस आकृति का नाम घनाभ है, घन का चित्र मैंने बना दिया। देखो ऐसे बन जाता है घन का चित्र, एक वर्ग बनाओ, दूसरा वर्ग बनाओ और उनके बीच में ऐसे खींच दो। और इसी को आगे ये कहता है कि ये आकृतियाँ किन ज्यामितीय आकृतियों जैसी हैं, लिखिए। बिल्कुल साफ दिख रहा है, लूडो की डाइस है, घन जैसी है। अभी अभी मैंने बोला सॉफ्टी है तो शंकु जैसी है, और ये वाली आकृति घनाभ जैसी है। तो ये था बेटा आपका, देख लो आगे कुछ भी नहीं है, कंप्लीट चैप्टर नंबर चार और पाँच। चैप्टर नंबर छः पहले से मेरे चैनल पर अपलोड है और आगे भी सारे चैप्टर्स workbook के आते रहेंगे। उड़ान workbook का भी कंप्लीट सॉल्यूशन मेरे चैनल पर है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो की डिटेलिंग में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक आपने लेक्चर को शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है बेटा, और कुछ समझ में ना आए तो मुझे आपने ज़रूर बताना है। Thank you.